नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अश्विनी नक्षत्र की, कि अश्विनी नक्षत्र में कौन से कार्य करने चाहिए और कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। मित्रों, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि 27 नक्षत्र होते हैं और अगर अभिजित को भी शामिल कर लें तो नक्षत्र हो जाते हैं 28। हमारे मनीषियों ने भचक्र का विभाजन 27 नक्षत्रों में किया था, राशियों में नहीं किया था। आजकल तो राशियों का ही प्रचलन है, लेकिन पहले नक्षत्रों की बहुत बड़ी भूमिका होती थी प्रेडिक्शन में। नक्षत्र में विभाजन करने से ज्योतिष में फलादेश में और भी ज़्यादा सूक्ष्मता आ जाती है। और आज हम अश्विनी नक्षत्र के विषय में जानेंगे कि इस नक्षत्र में कौन से कार्य करने अच्छे रहते हैं और किन कार्यों को इस नक्षत्र में करने से बचना चाहिए। मित्रों, मेष राशि के जीरो डिग्री से लेकर तेरह डिग्री बीस कला तक ये नक्षत्र होता है और इस नक्षत्र के स्वामी ग्रह होते हैं केतु। और केतु आप सभी जानते हैं कि असीमित ऊर्जा के भंडार है। केतु बहुत ही पराक्रमी ग्रह माने गए हैं। अश्वनी का अर्थ अश्वी यानी घोड़ी से उत्पन्न या फिर घोड़ी होता है। घोड़े का सिर अश्विनी नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह है। सिर का संबंध मस्तिष्क व सभी ऑर्गन्स पर कंट्रोलिंग पावर से है। इस नक्षत्र के देवता अश्विनी कुमारों को माना गया है और ये वैदिक शास्त्र के ज्ञाता, वैद्यक शास्त्र के ज्ञाता हैं और देवताओं के वैद्य माने गए हैं और दूसरों की सहायता करने वाले हैं और दूसरों के कष्ट दूर करने वाले बड़े साहसी माने जाते हैं। अश्विनी कुमार काया को निरोगी व युवा बनाते हैं। हालाँकि कुछ विद्वान श्री गणेश जी को अश्विनी नक्षत्र का देवता मानते हैं। अश्विनी नक्षत्र के स्वामी ग्रह केतु पर श्री गणेश जी का नियंत्रण माना गया है। इस तरह से ये संक्षिप्त जानकारी थी अश्विनी ग्रह के संबंध में। अब हम बात करेंगे कि अश्विनी नक्षत्र में कौन से कार्य करने चाहिए और किन कार्यों को करने से बचना चाहिए।
तो पहले हम उन कार्यों की बात करते हैं कि जो आप अश्विनी नक्षत्र में करें तो आपको सफलता मिलेगी। तो किसी भी कार्य की मित्रों अगर आप शुरुआत कर रहे हैं, खासकर स्कूल में बच्चों के एडमिशन दिलवाने की बात हो, शिलान्यास या गृह प्रवेश की बात हो, विद्या आरंभ की बात हो, भूमि पूजन की बात हो, तो इसके लिए अश्विनी नक्षत्र बहुत अच्छा है। इसके अलावा भी अगर हम देखें तो किसी दवाई का सेवन करना है आपको, किसी रोग का उपचार करवाना है, अपनी पर्सनैलिटी का विकास करना है, ऐसे कार्य जो बड़ी जल्दी से करने की ज़रूरत है, मतलब जिसमें डिले नहीं होना चाहिए, बहुत जल्दी से करने की ज़रूरत है, तो आप अश्विनी नक्षत्र में करें। अश्विनी नक्षत्र में हम यात्रा कर सकते हैं, पर्यटन के लिए बहुत अच्छा नक्षत्र है। किसी वस्तु के क्रय विक्रय में इस नक्षत्र का उपयोग है। क्रय विक्रय करें तो अश्विनी नक्षत्र में करें। किसी मशीन को अगर ठीक करवाना है, नए वस्त्र या आभूषण पहनने हैं, बीज बोना है, पौधे लगाने हैं, तो अश्विनी नक्षत्र बेस्ट है। प्राच्य विद्या जैसे ज्योतिष, अध्यात्म, दर्शन से संबंधित अगर पुस्तकें पढ़ रहे हैं तो अश्विनी नक्षत्र में पढ़ें, बहुत अच्छा लगेगा आपको। किसी मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करवानी है, प्रतिमा को स्थापित करना है, कानूनी गतिविधियों की शुरुआत करनी है या घोड़े से संबंधित कोई भी कार्य, औषधि से संबंधित कोई भी कार्य अगर आपको करना है तो अश्विनी नक्षत्र बहुत अच्छा माना गया है। अब बात करते हैं कि जो कार्य आपको इस नक्षत्र में नहीं करने चाहिए। जैसे किसी कार्य की समाप्ति के लिए, समापन के लिए ये नक्षत्र सुटेबल नहीं है, शुभ नहीं है। इसके अलावा ऐसे कोई भी कार्य इस नक्षत्र में करने से बचें जिसमें आपको पेशेंस यानी धैर्य व स्थिरता की ज़रूरत है, तो ऐसे कार्य भी आपको अश्विनी नक्षत्र में नहीं करने चाहिए। तो मित्रों, ये थी एक संक्षिप्त और उपयोगी जानकारी अश्विनी नक्षत्र के विषय में, और हम आगे भी ऐसी चर्चा करते रहेंगे। फिलहाल तो अपनी वाणी को विराम दूंगा। मिलेंगे अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक जय सिया राम, नमस्कार।